डियर स्टूडेंट, अगर आपको भी किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आपको उस क्वेश्चन का फोटो खींचना है और क्रॉप करना है। तुरंत पाँच सेकंड में उस क्वेश्चन का आंसर video solution के साथ आपको मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE बोर्ड का हो, Rajasthan बोर्ड का हो या अदर किसी भी बोर्ड का हो, या क्लास छः से बारह IIT-JEE NEET या फिजिक्स Chemistry Biology मैथ के इन सभी सवालों का जवाब मिलेगा डाउटनट पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास नौ से बारह के बच्चों के लिए Live Classes Hindi Medium और English Medium में चल रही है। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे इस एप्लीकेशन पर पढ़ाई कर रहे हैं। डाउटनट के इस एप्लीकेशन को अभी डाउनलोड कीजिए, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में।
नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में कक्षा दस संस्कृत और कक्षा दस संस्कृत का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है आपके संधि। यानी इस वीडियो में मैं आपको संधि का जो कंप्लीट सिलेबस है वो इस वीडियो में मैं आपको उपलब्ध करवाऊंगा। तो सबसे पहले आपके अच स्वर संधि है, उसके बाद में उसकी परिभाषा याद करनी है और ये आपके एग्जाम्पल दे रखे हैं। और इसमें फर्स्ट संधि आपके यण संधि, इसका सूत्र दिया गया है, सूत्र याद करना है और इसके कुछ महत्वपूर्ण एग्जाम्पल हैं, इनको भी आप अच्छे से तैयार करें। उसके बाद में सेकंड है आपके अयादि संधि, तो अयादि संधि का सूत्र है और इनके कुछ एग्जाम्पल हैं, इनको भी आपको अच्छे से तैयार करना है। सेकंड है आपके वृद्धि संधि, यानी वृद्धि संधि का सूत्र दिया गया है, ये सूत्र आपको याद करना है और ये इसकी परिभाषा है और कुछ महत्वपूर्ण एग्जाम्पल हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और इस बार भी पूछे जा सकते हैं। उसके बाद में चार नंबर पर आपके पूर्व रूप संधि, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसको भी आप अच्छे से तैयार कर सकते हैं। और ये आपके इनके एग्जाम्पल हैं, तो इन एग्जाम्पल को भी आप अच्छे से तैयार करें। ये व्यंजन संधि है, तो व्यंजन संधि आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट संधि है, क्योंकि इससे रिलेटेड ज़्यादा ही क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसकी परिभाषा याद होनी चाहिए और इसका जो इनके जो प्रकार हैं, उनके नाम और उनके सूत्र, ये सब आपको कंप्लीट तैयार करना है। इसमें पहला आपके जसत्व संधि, इसका सूत्र दिया गया है और इनके एग्जाम्पल दिए गए हैं, तो इनको भी आप अच्छे से तैयार करें। और उसके बाद में बी पर दे रखा है आपको अनुस्वार संधि, अनुस्वार संधि भी आपको तैयार करनी है। और सी में दे रखा है आपको प्रसवर्ण संधि, तो इसका सूत्र दिया गया है और विद इनके एग्जाम्पल दिए गए हैं, तो इनको भी आप अच्छे से तैयार करें। यह आपके प्रसरण संधि है, तो ये भी काफी बार एग्जाम में इससे भी रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसको भी आपको अच्छे से तैयार करना है। और ये एग्जाम्पल दे रखे हैं, इन एग्जाम्पल को भी आप अच्छे से तैयार करें।
यह आपकी विसर्ग संधि है और ये भी आपकी बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट संधि है। काफ़ी बार एग्जाम में इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले आपको विसर्ग संधि की परिभाषा और इसके एग्जाम्पल याद करने हैं। उसके बाद में ये आपके प्रकार है, तो इसमें पहला प्रकार आपके सत्व विसर्ग संधि, इसकी परिभाषा, इसका सूत्र और इसके एग्जाम्पल अच्छे से तैयार करने हैं। उसके बाद में सेकंड आपके उत्व विसर्ग संधि, तो इसका जो सूत्र है और इसकी परिभाषा है और इसके एग्जाम्पल हैं, ये आपको तैयार करने हैं। उसके बाद में ये सूत्र दे रखा है इसका हरिश्चय और ये आपके इसके एग्जाम्पल हैं, तो इनको भी आप अच्छे से तैयार करें। ये तीसरा प्रकार है आपकी विसर्ग संधि का, ऋतु विसर्ग संधि, तो इसका सूत्र, इसकी परिभाषा और इसके एग्जाम्पल तैयार करने हैं। उसके बाद में चा, चार नंबर पर प्रकार दे रखा आपको विसर्ग लोप संधि, तो इसका सूत्र, इसकी परिभाषा ये आपको याद करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये तीन नंबर पर दे रखा आपको रोरी, यानी र प्लस र, इसका लोप है, लोप करने पर पूर्व स्वर का दीर्घ होता है और ये आप पूरा तैयार कर सकते हैं। और इसका पीडीएफ लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करके इन नोट्स को आप अच्छे से तैयार कर सकते हैं। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए।